Hello and welcome again to Pathfinder. आज इस लेक्चर में हम बात करेंगे कि किस तरह से पिछले 20 साल में चाइना जो है यूएसए को पीछे छोड़ के वर्ल्ड का सबसे जो है अमीर देश बन गया है। ओके, आज के टाइम पे अगर हम देखेंगे तो चाइना विश्व के सबसे अमीर देश के रूप में उभर के सामने आया है। ये जो पूरा एनालिसिस है this is based on one report जो कि मैकिन्जी एंड कंपनी की तरफ से है। मैकिन्जी बेसिकली यूएस बेस्ड एक मैनेजमेंट कंसल्टिंग फर्म है, उसकी जो रिपोर्ट है उसके बेसिस पे ये एनालिसिस हमारे सामने आया और बहुत ही चौंकाने वाले यहाँ पे काफ़ी सारे जो फैक्ट है वो भी देखने को मिलेंगे कि सबसे ज़्यादा जो वेल्थ है उसका कंसंट्रेशन कौन से सेक्टर के अंदर है, क्या ऐसा रीज़न है, इससे रिलेटेड जो रिस्क हैं वो क्या है। पूरे इशू को डिटेल में डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले this is a brief introduction about me. My name is Rahul Bhardwaj. Make sure that you follow me on my Telegram channel. यहाँ पे आपको इसका सेशन का PDF भी मिल जाएगा। देखिए जो रिपोर्ट यहाँ पे आई है मैकिन्जी की तरफ से, इसका टाइटल है the rise and rise of the global balance sheet. यहाँ पे इन्होंने बेसिकली 10 ऐसे कंट्रीज, 10 कंट्रीज़ हैं जो कि 60% of the world income okay represent कर रहे हैं, उनको एनालिसिस के लिए यहाँ पे लिया है। और ओवरऑल एनालिसिस की अगर हम बात करें तो ये रिपोर्ट ये कहती है कि पिछले 20 साल में स्पेशली 2000 से 2020 तक वर्ल्ड की जो नेट वर्थ है वर्ल्ड वाइड वो लगभग 3 गुना से भी ज़्यादा बढ़ी है। 156 ट्रिलियन डॉलर ये थी और आज के टाइम पे हम देखेंगे तो 500 ट्रिलियन डॉलर से भी ज़्यादा है। थोड़ा सा कंपैरिजन के लिए आपको मैं आइडिया यहाँ पे बता दूँ, इंडिया की जो इकोनॉमी है स्पेशली अगर हम जीडीपी की बात करें तो उसका साइज लगभग 2.8 2.9 ट्रिलियन डॉलर के समथिंग है। चाइना की बात करें तो 14 टू 15 ट्रिलियन डॉलर के अराउंड आपका रहेगा। तो नेटवर्थ यहाँ पे काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज हुआ है। और सबसे जो सरप्राइजिंग फैक्टर यहाँ पे सामने आया है वो है कि चाइना ने जो ग्रोथ दिखाई है वो सबसे सरप्राइजिंग फैक्टर है, क्योंकि अगर हम ईयर 2000 की बात करें तो चाइना का जो टोटल यहाँ पे जो नेटवर्थ शो कर रहा है वो 7 ट्रिलियन डॉलर है, केवल 7 ट्रिलियन डॉलर है। और ये 2020 में 120 ट्रिलियन डॉलर पे पहुंच जाता है। मतलब 20 साल के अंदर, केवल 20 साल के अंदर चाइना ने 113 ट्रिलियन डॉलर यहाँ पे इंक्रीज़ किया है। फॉर एग्जांपल अगर ये कंपैरिजन आप देख रहे हैं जहाँ पे ये जो लास्ट 20 ईयर्स है उसमें किसने इंक्रीज किया है नेटवर्थ के अंदर, तो सबसे ज़्यादा आपको दिखेगा कि चाइना ने इंक्रीज़ किया है। यूएसए ने इंक्रीज़ किया है लेकिन यूएसए का इंक्रीज़ इतना ज़्यादा नहीं है चाइना के कंपैरिजन में। और यही रीज़न है कि चाइना ने यूएसए को पछाड़ के यहाँ पे सबसे रिचेस्ट जो नेशन है, सबसे अमीर देश है, वो यहाँ पे बन गया है। यूएसए के कंटेक्स्ट में अगर हम बात करें तो प्रॉपर्टी की प्राइसेस इतनी तेज़ी से वहाँ पे नहीं बढ़ी हैं, इस वजह से पिछले 20 साल में इसकी जो नेटवर्थ या जो वेल्थ है वो केवल डबल ही हुई है और चाइना के अंदर बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ हमें देखने को मिला है। इसका रीज़न अगर हम देखें कि क्यों ऐसा हो रहा है, the thing is that एक तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिए कि यहाँ पे जो भी वेल्थ है उसका कंसंट्रेशन जो है 2/3 से भी ज़्यादा लैंड रियल एस्टेट, ये जो पूरा आपका एरिया है वहाँ पे ये कंसंट्रेशन आपको देखने को मिल रहा है। तो जो प्रॉपर्टी हैं उनकी प्राइसेस बहुत तेज़ी से बढ़ी, इसकी वजह से ये जो नेटवर्थ है इसके अंदर हमें इंक्रीज़ देखने को मिला है और ये इंक्रीज़ बहुत तेज़ी से देखने को मिला है। रीज़न क्या रहा कि जो प्रॉपर्टी की प्राइसेस हैं वो इतनी तेज़ी से क्यों बढ़ी, उसको अगर हम देखते हैं उसका रीज़न क्या रहा, क्योंकि देखिए प्रॉपर्टी की जो प्राइसेस हैं वहीं पे प्रॉपर्टी के अंदर ही आपकी 2/3 जो वेल्थ है वो कंसनट्रेटेड है। लगभग 60% जो वेल्थ है अक्रॉस the world वो आपकी प्रॉपर्टी के अंदर रहेगी। और रीज़न इसका क्या है, रीज़न यहाँ पे जो एक्सपर्ट हैं या जो इस रिपोर्ट के ऑथर हैं वो कह रहे हैं कि जो इंटरेस्ट रेट है, अगर हम देखें इंटरेस्ट जो रेट है वो उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ रहे थे और इसकी वजह से जो प्रॉपर्टी की प्राइसेस हैं वो काफ़ी तेज़ी से आपका बढ़ती हैं। और भी काफ़ी सारे रीजंस रहे प्रॉपर्टी प्राइस बढ़ने के, फाइन, उसके अंदर ये भी रहेगा। और इस वजह से क्या हुआ, प्रॉपर्टी की प्राइसेस काफ़ी तेज़ी से बढ़ना स्टार्ट हुई और जो नेट वर्थ या जो वेल्थ है ये आप देखेंगे काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। लेकिन दूसरी तरफ जो जीडीपी है वो उतनी तेज़ी से आपका नहीं बढ़ रहा है। So we see a kind of disconnect जब हम ग्रोथ की बात करते हैं या वेल्थ की बात करते हैं, दोनों के अंदर एक कनेक्शन होता है, ग्रोथ हो रही है, वेल्थ भी इंक्रीज़ हो रही है, लेकिन यहाँ पे हम देख रहे हैं वेल्थ तो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, नेटवर्थ बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, लेकिन आपका जो ग्लोबल जो जीडीपी है उसके अंदर इतनी तेज़ी नहीं है। तो ये एक डिसकनेक्ट यहाँ पे शो कर रहा है और यही एक क्वेश्चन भी यहाँ पे क्रिएट करता है। ये जो नेटवर्थ इंक्रीज़ हो रही है किस वजह से इंक्रीज़ हो रही है, प्राइस इंक्रीज़ हो रहा है, प्रॉपर्टी का प्राइस बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, उस वजह से जो प्रॉपर्टी है उनकी नेटवर्थ इंक्रीज़ हो रही है। अब यहाँ पे सबसे बड़ा रिस्क ये है कि ये जो वेल्थ का जो बूम है, ये जो वेल्थ बूम है ये सस्टेनेबल है या नहीं है, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन क्रिएट करता है। अगर ये वेल्थ बूम सस्टेनेबल नहीं है तो आगे आने वाले टाइम में फाइनेंशियल क्राइसिस भी क्रिएट कर सकता है, क्योंकि जो प्राइसेस इंक्रीज़ हो रही हैं वो इन्फ्लेशन मतलब महंगाई से भी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही हैं। इसके साइड इफेक्ट की अगर हम बात करें तो कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे मेंशन किए गए। फॉर एग्जांपल 2008 का जो फाइनेंशियल क्राइसिस है वहाँ पे आप देखेंगे। और इसके अलावा रिसेंट सितंबर के अंदर हमने बात की थी, सितंबर के अंदर एवरग्रैंड जो क्राइसिस था, एवरग्रैंड बेसिकली एक ग्रुप है चाइना का, रियल एस्टेट ग्रुप है सबसे बड़ा, और यहाँ पे एक क्राइसिस डेवलप हो गया था जिसमें ये जो रियल एस्टेट ग्रुप है उसका जो कर्जा है, डेट है, $300 बिलियन डेट इसके ऊपर था। बड़ी मुश्किल हो रही थी अपने जो डेट ऑब्लिगेशन है उसको रिपे करने के अंदर, और वहाँ पे क्राइसिस सिचुएशन क्रिएट हो गई थी। तो फ्यूचर के अंदर अगर हम मान के चलें कि ये जो वेल्थ बूम है इसकी सस्टेनेबिलिटी क्या है, कल को अगर जो भी इनकी जो प्राइस है वो क्रैश हो जाती है तो 1/3 जो वेल्थ है 1/3 वर्ल्ड की जो वेल्थ है वो एकदम से ख़त्म हो जाएगी। तो this could be a kind of concerning situation. तो ये जो वेल्थ बूम है उसकी सस्टेनेबिलिटी पे क्वेश्चन क्रिएट किया गया है। इसके अलावा जो साइड इफेक्ट या फिर कंसर्न करने वाला सबसे बड़ा इशू है वो ये है, जैसा अभी हमने शुरू में बात की थी कि लगभग 68% जो ग्लोबल वेल्थ है वो आपका रियल एस्टेट के अंदर है, रियल एस्टेट के अंदर है 68% ग्लोबल वेल्थ। अब ग्लोबल वेल्थ का लैंड और हाउसिंग, बिल्डिंग ऐसे सेक्टर्स के अंदर कंसंट्रेट होना, और जबकि जो दूसरे सेक्टर्स हैं जैसे हम इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें या फिर मशीनरी है, इक्विपमेंट्स हैं, वहाँ पे बहुत कम है। इंटेंजिबल्स के अंदर क्या हो जाएंगे आपके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट हैं, पेटेंट्स वगैरह हैं, तो यहाँ पे ग्लोबल वेल्थ का कंसंट्रेशन बहुत कम है। तो एक चीज़ ये भी सामने आती है कि अगर हमें इनोवेशन चाहिए, ठीक है, अगर हमें ग्रोथ चाहिए, इनोवेशन की अगर हम बात कर रहे हैं, तो ये जो सेक्टर्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, इंजीनियरिंग है, मशीनरी है, यहाँ पे भी इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। फाइन, सो ये एक सॉल्यूशन के रूप में भी हो सकता है कि ज़्यादा से ज़्यादा अगर हम वेल्थ को प्रोडक्टिव इन्वेस्टमेंट के अंदर इन्वेस्ट करें, मान लीजिए इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट कर रहे हैं, नई अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो रही हैं, तो ये एक सॉल्यूशन के रूप में फॉलो किया जाना चाहिए। तो प्रॉब्लम से ही सॉल्यूशन भी निकल के आ रहा है। इससे क्या होगा, जो ग्लोबल जीडीपी है ग्लोबल लेवल पे वो भी इंक्रीज होगा। और जो हम डिसकनेक्ट देख रहे हैं कि हाँ वेल्थ तो बढ़ रही है लेकिन जीडीपी उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ रहा, उस प्रॉब्लम को भी कहीं ना कहीं थोड़ा दूर करने का प्रयास करेगा। एक और इस रिपोर्ट के अंदर जो हाईलाइट हुई है चीज़ वो होती है इनइक्वालिटी की। इनइक्वालिटी की यहाँ पे चाहे हम चाइना की बात करें, यूएसए की बात करें, दोनों ही कंट्री के अंदर जो वेल्थ है, 2/3 ऑफ the wealth, देश की 2/3 वेल्थ है वो 10% हाउस होल्ड्स के पास में है। लगभग 67% के आसपास जो वेल्थ है वो केवल 10% लोगों के पास में है। तो ये सबसे बड़ा कंसर्न क्या आ गया इनइक्वालिटी का। ये इनइक्वालिटी जो बढ़ रही हैं और ये तेज़ी से बढ़ेंगी आने वाले टाइम में, कोरोना की वजह से भी इनइक्वालिटी का कंसर्न बढ़ा है, लेकिन ये रिपोर्ट हम ये बताती है कि वेल्थ को लेके इनइक्वालिटीज़ आपकी राइज कर रही हैं। तो इनइक्वालिटी के कंसर्न को हम कैसे डील करेंगे, ये भी एक सबसे बड़ा इशू हमारे सामने यहाँ पे है। तो आपका क्या यहाँ पे इनपुट रहेगा कि जो इकोनॉमिक इनइक्वालिटी है उसको हम कैसे फिक्स कर सकते हैं। डेफिनेटली कुछ मेजर पॉइंट यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करनी होगी, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करनी होंगी, या फिर जो रिसोर्सेज हैं उनका एक्सेस, रिसोर्सेज का एक्सेस, चाहे हम बेटर हेल्थ की बात करें, एजुकेशन की बात करें, ओके, फाइनेंशियल जो कैपिटल है उसके एक्सेस की बात करें, वो आपको प्रोवाइड कराना होगा। इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ के अंदर बेसिक जो नेसेसिटीज़ हैं वो आपको सबको देनी होगी। गवर्नमेंट यहाँ पे थोड़ा रोल प्ले कर सकती है, गवर्नमेंट करती भी है with the help of the budget, वो रीडिस्ट्रीब्यूट करती है इनकम को। टैक्स यहाँ पे लगाया जा रहा है वेल्दी इंडिविजुअल पे, फिर वहाँ से जो पैसा आ रहा है उसको रीडिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है वेलफेयर ऑब्जेक्टिव्स के माध्यम से, लेकिन इतना सफिशिएंट नहीं हो रहा है। तो क्या आपके पास कोई इनोवेटिव आइडियाज़ हैं जिससे हम इकोनॉमिक इनइक्वालिटी को कम कर सकते हैं? यहाँ पे एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि इक्वालिटी केवल इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव में ही नहीं होगी। अगर इनइक्वालिटी पे क्वेश्चन है तो आपको सोशल पर्सपेक्टिव पे भी ध्यान देना है। सोशल पर्सपेक्टिव में क्या होगा, जैसे जेंडर बेस्ड जो इनइक्वालिटीज़ हैं उसके अंदर आप मेंशन कर सकते हैं।
तो ये इस तरह से पूरा इशू हमने डिस्कस किया है। काफ़ी सारे नई फाइंडिंग्स यहाँ पे है। चाइना जो है काफ़ी तेज़ी से बहुत कम टाइम में उभर के आया है और इस रिपोर्ट से हमें ये पता चल रहा है कि प्रोडक्टिव असेट में और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, इनइक्वालिटी को एक प्रोएक्टिव वे में डील करने की ज़रूरत है, चाहे हम इंडिया की बात करें या अक्रॉस the globe बात करें। This is all regarding this lecture. Make sure that you follow me on this Telegram channel to get access of all the PDF and other important sessions. इसके अलावा Unacademy की तरफ से 20 से 22 नवंबर के बीच में चैंपियंस कंक्लेव आपका कंडक्ट किया जा रहा है, जिसका रजिस्ट्रेशन लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ये फ्री आपका रहेगा। यहाँ पे जो टॉपर्स हैं उनसे आप स्ट्रेटजी जान सकते हैं, काफ़ी सारे टॉपिक्स के ऊपर आपको जानकारी यहाँ पे मिलेगी। Unacademy की तरफ से जो है अभी प्राइस वीक चल रहा है, जिसमें GS plus optional की जो कंप्लीट प्रिपरेशन है उस पर आपको हैवी डिस्काउंट मिल रहा है। ये पूरी एक साल की प्रिपरेशन का जो फीस है this is 46,000। इसका लिंक भी आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। You can avail this discount by using the code RBLIVE। नए बैचेज स्टार्ट हो रहे हैं जिनमें आप सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। ये केवल GS की प्राइसेस हैं और आइकॉनिक के साथ ये प्राइस आपका रहेगा। केवल ऑप्शनल के लिए जा रहे हैं तो ये प्राइस आपका है। और हर संडे आपका सुबह 11 बजे टेस्ट होता है, इसमें भी आप पार्टिसिपेट यहाँ पे कर सकते हैं। This is all for today. Don't forget to like, share and subscribe. All the best. Have a great day.